आज हम देखेंगे हमारा एक और नया टॉपिक जो कि है time and place of performance of contract. ये हमें गिवन है सेक्शन नंबर 46 टू 50 के अंदर। ये टॉपिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, स्टूडेंट्स को कई बार ये टॉपिक समझ में नहीं आता, इवन टीचर्स को भी कई बार ये टॉपिक कंफ्यूज करता है। तो आज मैं इस टॉपिक को आपके लिए बहुत सिंपल करने जा रहा हूँ और बहुत ईजी वे में आपको फ्लो चार्ट की मदद से ये टॉपिक कवर करवाऊंगा। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखोगे, मेरी एक एक बात को अच्छे से सुनोगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram Group का लिंक मिलेगा, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए ये दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो जो कि है हमारा time and place of performance of contract. यहाँ पर दो चीजों के बारे में बात हो रही है, पहला टाइम, दूसरा प्लेस। करना क्या है? Performance of contract. Contract की Performance करनी है, लेकिन उसके लिए टाइम और प्लेस डिसाइड करना है। तो सिंपल सा रूल है, पार्टीज जब भी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होंगी तो पार्टीज आपस में अपने आप ही डिसाइड कर लेंगी कि क्या टाइम होगा, क्या प्लेस होगा Performance of Contract का। किसी को बताने की जरूरत नहीं है। पार्टीज जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो वो एग्रीमेंट में खुद लिखेंगी टाइम और प्लेस क्या होगा Performance का। तो यही बात यहाँ पर बोली गई है, the time and place of performance of a contract are determined by agreement. Time और प्लेस जो है वो एग्रीमेंट में लिख दिया जाएगा बिटवीन द पार्टीज देमसेल्व्स। तो अब यहाँ पर सेक्शन 46 टू 50 क्यों बनाया गया, ये हमें क्या बताएगा? तो ये सेक्शन हमें ये बताते हैं कि अगर बाय चांस पार्टीज ने एग्रीमेंट के अंदर टाइम और प्लेस नहीं लिखा, पार्टीज टाइम और प्लेस लिखना भूल गई, तो उस केस में कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, लड़ाई झगड़े कोर्ट तक बात जा सकती है। तो यहाँ पर जो है सेक्शन 46 टू 50 ने हमें बोला कि अगर पार्टीज ने एग्रीमेंट के अंदर टाइम और प्लेस नहीं लिखा तो उस केस में हमसे पूछ लेना, हम बताएंगे कि क्या टाइम और क्या प्लेस होगा। Then the provision of section 46 to 50 apply. तो समझ में आ गया आपको, सेक्शन 46 टू 50 तभी अप्लाई होंगे जब पार्टीज ने एग्रीमेंट में टाइम और प्लेस नहीं लिखा होगा। तो एक एक करके देख लेते हैं सभी सेक्शंस को। लेकिन एक प्रॉब्लम है यहाँ पर, सेक्शन 46 टू 50 के अंदर जो लॉ की लैंग्वेज लिखी हुई है वो लैंग्वेज बहुत कंफ्यूजिंग है। आप डायरेक्टली लॉ की लैंग्वेज समझोगे आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। तो इससे अच्छा है हम पहले एक एग्जांपल उठाते हैं और फ्लो चार्ट की मदद से इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। ये रहा हमारा flow chart, time and place of performance of contract, section 46 to 50। तो यहाँ पर देखो मैंने इन सेक्शंस को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। इसको भी समझने से पहले हम एक एग्जांपल उठाते हैं और उस एग्जांपल को समझते हैं कि आखिर ये टॉपिक क्यों बनाया गया। तो अगर मान लो लेट सपोज आपको जो है एक एसी खरीदना है और आप एसी खरीदने के लिए इलेक्ट्रॉनिक की शॉप पे जाते हो और वहां पर जो है एसी परचेज करते हो। अब जो शॉप का डीलर है वो आपसे बोलता है कि आप अभी पेमेंट कर जाओ, एसी आपके घर कल पहुंच जाएगा। ऐसा होता है जब हम इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम खरीदने जाते हैं तो उस केस में पेमेंट हम करके आ जाते हैं, डिलीवरी हमारे पास या तो उसी दिन हो जाती है या अगले दिन हो जाती है। तो यहाँ पर जो एसी का डीलर है उसने बोला कि आप पेमेंट कर जाओ, डिलीवरी आपको कल मिल जाएगी। तो आपने बोला ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर शॉप डीलर आपसे कुछ सवाल पूछ रहा है। शॉप डीलर ने आपसे पूछा कि आप ये बताओ कि आपको डिलीवरी कल किस समय पर चाहिए। तो आपने बोला मुझे शाम में चाहिए, शाम को किसी भी टाइम डिलीवर कर देना। तो अब इस केस में जो एसी होगा वो आपके घर में कब डिलीवर होगा? शाम को डिलीवर होगा, क्योंकि आपने स्पेसिफिक बता दिया कि डिलीवरी कब करनी है, शाम को करनी है। आपने एसी के डीलर को टाइम बता दिया कि उसको Performance कब करनी है। तो ये तो हो गया एक केस। अब अगर दूसरा केस देखते हैं, सपोज डीलर ने आपसे पूछा कि मैं कल किस समय पर आपके घर पे एसी डिलीवर करूं, तो आपने बोला कि किसी भी टाइम कर देना, सुबह दोपहर शाम किसी भी टाइम पे कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो उस केस में जो एसी का डीलर होगा वो आपके घर पे कल किसी भी टाइम पर डिलीवरी कर देगा, लेकिन जो डिलीवरी का टाइम होगा वो एक रीजनेबल टाइम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सुबह सुबह जो है 5 बजे डिलीवरी लेके आ गया या फिर जो है रात को 11 बजे डिलीवरी लेके आ रहा है, तो ये तो नहीं होना चाहिए। कल किसी भी टाइम पर डिलीवरी कर देने का मतलब है कि एक रीजनेबल टाइम है, सुबह 8-9 बजे के बाद आप शाम को 7-8 बजे तक कभी भी डिलीवर कर सकते हो। ये एक नॉर्मल टाइम है, एक रीजनेबल टाइम है। अगर मैं बात करूं घर की, अगर ऑफिस की बात करूं तो ऑफिस आवर्स जो होते हैं वो रीजनेबल टाइम होते हैं। तो ये हमारा सेकंड केस हो गया। अब अगर एक और केस की बात करूं, सपोज एसी के डीलर ने आपसे पूछा कि कल मैं किस समय पर एसी डिलीवर करूं, तो आपने जवाब दिया कि कल जो है सुबह 9 से 12 के बीच में डिलीवरी करना। तो यहाँ पर आपने क्या करा, यहाँ पर आपने स्पेसिफिक टाइम बता दिया कि 9 से 12 के बीच में ही डिलीवरी होनी चाहिए। तो ये हमारा तीसरा केस हो गया। इसी तरीके से जो है अलग-अलग केस बन सकते हैं कि टाइम क्या होगा Performance का। ये तो मैंने अभी तक जो बातें करी आपके साथ वो टाइम की करी। अब अगर मैं प्लेस की बात करूं, एसी डीलर ने आपसे पूछा कि कल डिलीवरी कहां पर करनी है, तो सपोज आपने बोला कि मेरे घर पे डिलीवरी करनी है, या ऐसा भी हो सकता है कि आप बोलो कि मेरे ऑफिस में डिलीवरी करनी है, या फिर ये भी हो सकता है कि आप जो है 10 एसी एक साथ परचेस कर रहे हो और आपने बोला कि 2 जो है मेरे घर पे डिलीवर कर देना और बचे हुए 8 जो है वो मेरे ऑफिस में डिलीवर कर देना। तो कुछ भी हो सकता है, टाइम और प्लेस को लेके कोई भी सिचुएशन हो सकती है, कैसे भी सिचुएशन हो सकती है। तो आपको समझ में आ रहा है इस टॉपिक के अंदर हमें पढ़ना क्या है। इस टॉपिक के अंदर हमें ये पढ़ना है कि Performance का टाइम और प्लेस क्या होगा। तो अब देखो हमारे एसी वाले एग्जांपल में आप कौन हो, आप हो प्रोमिसी, और एसी का डीलर कौन है, एसी का डीलर है प्रोमिसर। Performance किसको करनी है, एसी डीलर को करनी है, उसने आपके घर में डिलीवरी करनी है, तो वो है हमारा प्रोमिसर और आप हो हमारे प्रोमिसी। अब देखो एक केस और हो सकता है, ध्यान से सुनो। एसी डीलर ने आपसे पूछा कि कल किस समय पर डिलीवरी करूं, तो आपने बोला कि अभी कुछ डिसाइड तो नहीं है कि मैं सुबह फ्री हूं कि शाम को फ्री हूं, तो मैं जो है तुम्हें शाम को कॉल करूंगा और शाम को बताऊंगा कि तुम्हें कल किस टाइम पर डिलीवरी करनी है। तो अब इस केस में क्या होगा, जब तक आप डिलीवरी का टाइम नहीं बताओगे तब तक जो है एसी डीलर डिलीवरी नहीं कर सकता। यहाँ पर सारी बात किसके ऊपर आके अटक गई, प्रोमिसी के ऊपर। प्रोमिसी जब तक कॉल करके टाइम नहीं बताएगा तब तक जो है प्रोमिसर डिलीवरी नहीं करेगा। तो प्रोमिसर की Performance डिपेंड किसके ऊपर कर रही है, प्रोमिसी के एक्ट के ऊपर। तो ये तो टाइम की बात हो गई। अब प्लेस के ऊपर भी बात हो सकती है कि एसी के डीलर ने आपसे पूछा किस जगह पर डिलीवरी करूं, प्लेस ऑफ Performance क्या होगी, तो आप कह सकते हो कि मुझे अभी नहीं पता, मैं शाम को कॉल करके बताऊंगा कि ऑफिस में डिलीवरी करनी है या घर पे डिलीवरी करनी है। तो प्रोमिसी Performance की प्लेस को लेकर भी कह सकता है कि मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन जब तक मैं ना बताऊं टाइम और प्लेस तब तक तुम डिलीवरी मत करना। तो यहाँ पर सारी बात किसके ऊपर आके अटक जाएगी, प्रोमिसी के ऊपर। प्रोमिसी जब तक नहीं बताएगा जब तक प्रोमिसर जो है डिलीवरी नहीं करेगा। तो अभी तक हमने क्या-क्या देख लिया, अभी तक हमने ये देख लिया कि कई बार जो है प्रोमिसर खुद से डिलीवरी कर सकता है, प्रोमिसी ने थोड़ी बहुत बात बता दी, बाकी प्रोमिसर जो है अपनी समझ से अपनी मर्जी से एक रीजनेबल टाइम रीजनेबल प्लेस पर जाकर डिलीवरी कर देगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि प्रोमिसी ने बोल दिया कि जब तक मैं कॉल ना करूं, जब तक मैं ना बताऊं, मेरे कहे बिना तुम डिलीवरी मत करना, तो उस केस में प्रोमिसर प्रोमिसी का इंतजार करेगा। तो यहाँ पर यही बात बोली गई है, इसी तरीके से मैंने इस कॉन्सेप्ट को डिवाइड करा है। पहला है हमारा एप्लीकेशन नॉट रिक्वायर्ड। एप्लीकेशन का यहाँ पर मतलब है कि प्रोमिसी फोन नहीं करेगा, आप शाम को फोन करके टाइम और प्लेस नहीं बताओगे, आपने प्रोमिसर को बोल दिया कल किसी भी टाइम पे डिलीवरी कर देना, प्रोमिसर अपनी मर्जी से डिलीवरी कर देगा। यहाँ पर प्रोमिसी को अब कुछ नहीं करना, प्रोमिसी ने एसी की पेमेंट कर दी, अब प्रोमिसी सिर्फ डिलीवरी का इंतजार करेगा। तो एप्लीकेशन नॉट रिक्वायर्ड, यहाँ पर एप्लीकेशन की जरूरत नहीं है, यानी यहाँ पर Performance को लेकर प्रोमिसी की किसी भी तरीके की कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है। तो कई बार जो है एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन कई बार जो है Performance के लिए एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होती है। Application for performance is required, performance करनी है तो एप्लीकेशन रिक्वायर्ड है। और एप्लीकेशन कौन देगा, फोन करके कौन बताएगा, प्रोमिसी बताएगा। तो प्रोमिसी जब तक नहीं बताएगा तब तक जो है प्रोमिसर अपनी Performance नहीं कर सकता। तो सबसे पहले इसी को देख लेते हैं। यहाँ पर जो है डेट स्पेसिफाइड है, पहले से पार्टीज ने आपस में डेट डिसाइड कर रखा है कि कौन से दिन Performance होनी है। एसी डीलर ने बोल रखा है कि कल डिलीवरी हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर प्रोमिसर Performance तभी कर सकता है जब प्रोमिसी एप्लीकेशन दे। प्रोमिसी ने बोला है शाम को मैं फोन करके बताऊंगा किस समय पर और कहां पर डिलीवरी देनी है, तो प्रोमिसर Performance तभी परफॉर्म कर पाएगा। Promisor will only do so when the promisee makes an application. ये हमें गिवन है सेक्शन नंबर 48 के अंदर। सबसे पहले इसी को देख लेते हैं। सेक्शन नंबर 48 की अगर हम बात करें, यहाँ पर हमें बोला गया है where the day for the performance is specified. Day पहले से स्पेसिफाइड है, पता है कल एसी की डिलीवरी होनी है, डे स्पेसिफाइड है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, लेकिन प्रोमिसी ने बोला हुआ है कि पहले मैं कॉल करूंगा, बताऊंगा, उसके बाद ही तुम डिलीवरी करोगे। यानी यहाँ पर जो है पहले प्रोमिसी Performance की डिमांड करेगा, उसके बाद ही प्रोमिसर जो है Performance कर पाएगा। The promisor has to perform it only on being asked by the promisee. तो उस केस में क्या होगा, promisee must first apply to the promisor. Promisee पहले प्रोमिसर को अप्लाई करेगा, पहले प्रोमिसर को Performance की डिमांड करेगा, उसके बाद ही प्रोमिसर जो है Performance देगा। और जो प्रोमिसी की डिमांड होगी वो डिमांड ऑफ Performance जो है प्रॉपर टाइम पर होनी चाहिए और प्रॉपर प्लेस पर होनी चाहिए, यानी रीजनेबल टाइम और रीजनेबल प्लेस होनी चाहिए within a usual business hour. ये नहीं है कि एसी की शॉप जो है वो सुबह 9 बजे खुलती है और रात को 8 बजे बंद होती है, तो अब प्रोमिसी जो है कॉल करके कह रहा है कि भाई मेरे घर जो है सुबह 7 बजे डिलीवरी कर देना, वो तो पॉसिबल नहीं है। डिलीवरी जो है यूजुअल आवर्स में ही होगी, जो टाइम शॉप का वर्किंग टाइम है उसी टाइम पर डिलीवरी होगी। तो प्रोमिसी भी डिलीवरी की डिमांड जो है वो प्रॉपर टाइम और प्रॉपर प्लेस पर करेगा। तो प्रॉपर टाइम और प्लेस जो है वो डिसाइड कैसे होगा, प्रॉपर टाइम और प्लेस जो है वो क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है, केस टू केस डिपेंड करता है, जैसा केस होगा उसी हिसाब से प्रॉपर टाइम और प्लेस डिसाइड हो जाएगा। एग्जाम्पल देखो इसका, A agree to supply 100 bags of tea to B on tenth September. यहाँ पर ए और बी आपस में एग्री कर लेते हैं, जिसमें ए बी को 100 बैग्स ऑफ टी सप्लाई करेगा। डे पहले से डिसाइड हो रखा है, कब करेगा, टेंथ सितंबर को। As per the terms of the contract B would have to request A for performance. तो सबसे पहले क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स के अकॉर्डिंग बी ए को रिक्वेस्ट करेगा फॉर Performance, उसके बाद ही जो है ए Performance को पूरा करेगा। तो जैसी ड्यू डेट आएगी यानी टेंथ सितंबर आएगी, वैसी Within a usual business hours, B should request A regarding a time and place of supply of tea bags to him. तो समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे अपने अगले सेक्शन के ऊपर, वापस से अपने चार्ट के ऊपर। ये हमने देख लिया कि जहां पर एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होती है, यानी प्रोमिसी को बताना पड़ता है पहले, वहां पर जो है प्रोमिसी पहले बताएगा, उसके बाद ही प्रोमिसर जो है Performance करेगा। अब देखते हैं हमारा दूसरा केस जहां पर एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, यानी यहाँ पर प्रोमिसी को कुछ भी नहीं करना, प्रोमिसी ने जितना बताना था बता दिया, अब प्रोमिसर को अपनी मर्जी से Performance करनी है बिना प्रोमिसी से पूछे। तो अब इस केस में क्या होगा, अब इस केस में हम इसको फर्दर तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला है हमारा टाइम इज नॉट स्पेसिफाइड, जहां पर जो है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर टाइम ही स्पेसिफाइड नहीं करा, तो प्रोमिसर किस टाइम पे Performance करेगा। सीधी बात है, टाइम स्पेसिफाइड नहीं है तो एक रीजनेबल टाइम में Performance कर दी जाएगी। ये हमें गिवन है सेक्शन नंबर 46 के अंदर। जाके सबसे पहले इसी को देख लेते हैं। तो सेक्शन नंबर 46 में क्या लिखा है, where the time of Performance is not specified, contract में नहीं लिखा किस टाइम पे Performance करनी है, और प्रोमिसर को खुद ही Performance करनी है। यहाँ पर प्रोमिसी Performance की डिमांड नहीं करेगा, प्रोमिसी जो है वो एप्लीकेशन नहीं देगा। The promiser himself has to perform the promise without being asked by the promisee. तो उस केस में प्रोमिसर जो है रीजनेबल टाइम पर Performance को परफॉर्म कर देगा। अब रीजनेबल टाइम क्या होता है, रीजनेबल टाइम के बारे में क्या लिखा हुआ है, explanation to section 46। Reasonable time तो सीधी बात है, डिपेंड करता है case to case, fact to fact. ऐसा तो नहीं है कि आप एक फिक्स टाइम को रीजनेबल टाइम बोल सकते हो, हर केस में अलग फैक्ट होते हैं, अलग सर्कमस्टांसेस होते हैं, तो उसके हिसाब से रीजनेबल टाइम डिसाइड होगा। एग्जाम्पल देखते हैं इसका। A takes a loan of rupees 10,000 from B and says that he will return it to him when he receive his next salary. तो यहाँ पर ए ने बी से 10,000 का लोन लिया है और बोला कि मैं तुम्हें वापस कर दूंगा जैसे ही मेरी नेक्स्ट सैलरी आ जाएगी। अब अगली सैलरी कब आएगी, क्या कोई टाइम डिसाइड है? टाइम डिसाइड नहीं है, अगले महीने आ जाएगी, लेकिन कब आएगी पता नहीं। तो अब इस केस में रीजनेबल टाइम पे Performance को परफॉर्म करा जाएगा। ए जो है बी को 10,000 रुपीज कब पे करेगा, रीजनेबल टाइम क्या होगा। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, here the reasonable time for the performance of the contract is after A receives his next salary. तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि जैसे ही ए को नेक्स्ट सैलरी मिल जाएगी वही रीजनेबल टाइम होगा, तुरंत ए बी को 10,000 रुपीज पे करेगा। तो समझ में आ गया रीजनेबल टाइम क्या होगा। तो रीजनेबल टाइम जो है डिपेंड करता है case to case, fact to fact. अगला एग्जांपल देखो, यहाँ पर रीजनेबल टाइम क्या होगा। तो यहाँ पर दो पार्टीज हैं, एक्स और वाई। एक्स वाई से 10,000 रुपीज का लोन लेता है और बोलता है कि मैं तुम्हें 10,000 रुपीज लौटा जाऊंगा विद इन अ 6 मंथ, अगले 6 महीने के अंदर अंदर तुम्हारे घर पे आकर मैं तुम्हें 10,000 रुपीज लौटा जाऊंगा। तो यहाँ पर कोई टाइम डिसाइड हुआ है कि किस समय पर आएगा? कोई टाइम डिसाइड नहीं हुआ, बस इतना बोल दिया अगले 6 महीने के अंदर कभी भी आ जाऊंगा। तो अब इस केस में एक्स जो है वो काम पे निकल जाता है सुबह 6 बजे और उसी टाइम पर वाई जो है काम से वापस आता है। वाई जो है नाइट शिफ्ट की जॉब करता है। तो यहाँ पर ये दोनों मिलेंगे कब? एक काम पर जाता है तो दूसरा काम से वापस आता है, तो दोनों के मिलने का टाइमिंग तो मैच कर नहीं रहा। किस टाइम पर एक्स जो है वाई के घर पे जाएगा और वाई को 10,000 रुपीज वापस करेगा। एक्स अगर रात को जाता है तो रात को वाई काम पर चले जाता है और सुबह एक्स जा नहीं सकता क्योंकि सुबह एक्स काम पे जाता है। तो अब इस केस में एक रीजनेबल टाइम दोनों को डिसाइड करना होगा और उस रीजनेबल टाइम पर एक्स और वाई मिल पाएंगे।
और वो रीजनेबल टाइम क्या होगा, सुबह छह बजे का टाइम। जिस टाइम पर एक्स काम के लिए निकलता है तो वो वाई के घर पे पहले चले जाए और टेन थाउजेंड रुपीज वापस कर दे। जनरली सुबह छह बजे कोई रीजनेबल टाइम नहीं होता, लेकिन हमारे इस केस में केस के फैक्ट ही ऐसे हैं, सर्कमस्टांसेस ही ऐसे हैं कि सुबह छह बजे ही सिर्फ एक टाइम बचता है जहां पर एक्स और वाई मिल सकते हैं। तो इस केस में सुबह छह बजे Performance के लिए रीजनेबल टाइम माना जाएगा और Performance का प्लेस क्या होगा, वाई का हाउस। तो समझ में आ गया। अगला सेक्शन देखते हैं, वापस चलते हैं अपने उस चार्ट पे। एप्लीकेशन नॉट रिक्वायर्ड का केस देख रहे थे जहां पर टाइम स्पेसिफाइड ना हो तो रीजनेबल टाइम पर Performance कर दी जाएगी। दूसरी बात, डे स्पेसिफाइड है लेकिन टाइम स्पेसिफाइड नहीं है, एग्जैक्ट टाइम नहीं पता लेकिन हमें डे पता है। तो अब इस केस में क्या होगा, प्रोमिसर जो है वो यूजुअल बिजनेस आवर्स में Performance को परफॉर्म कर देगा। ये दिया गया हमें सेक्शन नंबर 47 के अंदर। देख लेते हैं एक बार जाके यहाँ पर क्या बोला गया है, when the day for the Performance is specified in the contract. Performance का डे डिसाइड हो रखा है लेकिन टाइम डिसाइड नहीं है, और प्रोमिसर जो है उसको खुद से Performance करनी है, प्रोमिसी Performance की डिमांड नहीं करेगा। Promisor himself to perform the promise without being asked by the promisee. तो उस केस में जो प्रॉमिस है वो परफॉर्म करा जाएगा एट एनी टाइम, किसी भी समय पर, during the usual business hours on the specified day. जो स्पेसिफाइड डे डिसाइड है उस स्पेसिफाइड डे पर किसी भी समय पर यूजुअल आवर्स में प्रोमिसर Performance को परफॉर्म कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक और बात बोली गई है, but the promise should be performed at the place where it was required to be performed. यहाँ पर जो Performance करी जाएगी वो Performance उसी प्लेस पर होनी चाहिए जिस प्लेस पर Performance की रिक्वायरमेंट है। सपोज आप एसी खरीदने गए, एसी खरीदते समय आपने एसी के डीलर को बोला भी कि मुझे अपने ऑफिस के लिए 10 एसी चाहिए, तो एसी डीलर ने बोला ठीक है 10 एसी की डिलीवरी आपको कल मिल जाएगी। लेकिन उसने क्या करा, एसी की डिलीवरी आपके घर पे कर दी, जबकि आपने एसी कहाँ के लिए खरीदे थे, ऑफिस के लिए। क्या जहां पर Performance की रिक्वायरमेंट थी वहां पर Performance हुई? बिल्कुल नहीं। Performance की रिक्वायरमेंट ऑफिस में थी, जबकि Performance कहां पर हो गई, घर पर। तो ये तो गलत हो गया। तो यही बात यहाँ पर बोली है, the promise should be performed at the place where it was required to be performed. Example देखो इसका, X promised to deliver 200 bags of rice at Y shop on 1st October. X promise करता है Y को कि वो उसे 200 बैग ऑफ राइस डिलीवर कर देगा। कहां पर डिलीवरी होगी, Y की शॉप पे। कब होगी, 1 अक्टूबर। Performance किस डे पर होगी वो डिसाइड हो रखा है, 1 अक्टूबर को Performance होनी है और कहां पर होनी है, Y की शॉप पर होनी है। लेकिन अब यहाँ पर क्या हुआ, on that day X bring the 200 bags of rice at Y shop but after the usual hour of closing it. X 1 अक्टूबर को Y के पास 200 बैग्स ऑफ राइस लेकर पहुंचा तो सही, लेकिन कब पहुंचा, बिजनेस आवर्स के खत्म होने के बाद, यानी Y की शॉप क्लोज हो गई थी उसके बाद X Y के दुकान पे पहुंच रहा है। तो अब इस केस में राइस की डिलीवरी हुई क्या, नहीं हुई, rice bags are not received. तो यहाँ पर अब X की ये Performance को Performance नहीं माना जाएगा, माना यही जाएगा X ने अपनी Performance नहीं करी। एक और एग्जांपल देखते हैं, X promise to deliver goods to Y on an advance payment of rupees 10,000. X ने Y को गुड्स डिलीवर करने का प्रॉमिस करा है और बदले में Y से 10,000 की एडवांस पेमेंट भी ले ली। अब यहाँ पर Y ने जब एडवांस पेमेंट करी तो Y ने X को बोला कि तुम्हें इसी महीने की 10 तारीख को मुझे डिलीवरी करनी है और मेरे ऑफिस में डिलीवरी होगी। डिलीवरी का डे भी बता दिया और कहाँ पर डिलीवरी होनी है ये भी बता दिया, लेकिन टाइम स्पेसिफाइड नहीं है। तो अब यहाँ पर he should deliver it between 10 AM and 5 PM in usual business hours. X जो है वो डिलीवरी कब करेगा? यूजुअल बिजनेस आवर्स में करेगा, जो कि हमारा 10 से 5 बजे तक का बीच होता है। अब अगर इस केस में एक्स डिलीवरी करता है लेकिन आफ्टर बिजनेस आवर्स करता है तो वाई के पास राइट है कि वो डिलीवरी को एक्सेप्ट ना करे। Y has a right to not accept the goods and ask X to deliver again during business hours. तो समझ में आ गया, ये हो गया सेक्शन 47। अगला सेक्शन देखते हैं। अगला है हमारे पास सेक्शन नंबर 49। ये भी हमारा एप्लीकेशन नॉट रिक्वायर्ड का केस है। तो अब इस केस में अगर प्लेस नॉट स्पेसिफाइड, प्लेस ही स्पेसिफाइड नहीं करा, बता ही नहीं रखा कि Performance कहां पर करनी है, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में प्रोमिसी को तो कुछ नहीं करना, हम यही केस देख रहे हैं कि प्रोमिसी एप्लीकेशन नहीं देगा। तो अब यहाँ पर अगर प्रोमिसर को डिलीवरी का प्लेस ही नहीं पता तो प्रोमिसर डिलीवरी कहाँ करेगा? तो यहाँ पर सेक्शन 49 कहता है कि अब यहाँ पर प्रोमिसर की ड्यूटी बन जाती है कि प्रोमिसर पहले प्रोमिसी को फोन करे। Promisor must apply to the promisee. Promisor पहले खुद प्रोमिसी को फोन करेगा और पूछेगा कि डिलीवरी कहां पर करनी है। तो यहाँ पर ड्यूटी किसके ऊपर आ गई? प्रोमिसर के ऊपर। देख लेते हैं सेक्शन नंबर 49, where the place of Performance is not specified, और प्रोमिसर को खुद से Performance करनी है। Promisor himself to perform the promise without being asked by the promisee. तो उस केस में promisor must first apply to the promisee to appoint a reasonable place for the Performance of the promise and thereafter he should perform the promise at the place appointed by the promisee. यहाँ पर इसको प्रोमिसी कर लेना। तो सबसे पहले प्रोमिसर जो है प्रोमिसी को पूछेगा कि कहां पर Performance करनी है, उसके बाद प्रोमिसर जो है उस जगह पर Performance करेगा। X entered into a contract for supplying 100 bags of sugar to Y on 20th October at a specific price. X ने Y को 100 bags of sugar supply करने का प्रॉमिस करा है। डिलीवरी कब करनी है? 20 अक्टूबर को। लेकिन यहाँ पर क्या चीज नहीं है, यहाँ पर जो है प्लेस डिसाइड नहीं है, पता ही नहीं है कहाँ पर डिलीवरी करनी है। तो अब इस केस में क्या होगा, ड्यू डेट पर यानी जब 20 अक्टूबर आएगा तो वहां पर जो प्रोमिसर है यानी जो एक्स है उसकी ड्यूटी होगी कि वो वाई को पहले कॉन्टेक्ट करे और उससे रीजनेबल प्लेस पता करे कि कहां पर डिलीवरी करनी है। तो X must apply to Y for determining a reasonable place and must deliver bag of sugar to him at that place. तो समझ में आ गया, क्लियर हो गया। तो अब अगला सेक्शन देखते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या-क्या देख लिया, एप्लीकेशन नॉट रिक्वायर्ड देख लिया, सेक्शन 46 देख लिया, 47 देख लिया, 49 देख लिया, और यहाँ पर एप्लीकेशन रिक्वायर्ड का केस भी हमने देख लिया, सेक्शन नंबर 48 देख लिया। अब बच गया हमारे पास एक लास्ट सेक्शन, सेक्शन नंबर 50। ये बहुत इजी है। इस Time, प्लेस और मैनर Performance का कौन बताएगा? प्रोमिसी बताएगा। कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कुछ नहीं लिखा, लेकिन प्रोमिसी ने बोल दिया कि मैं बता दूंगा क्या Time होगा, क्या प्लेस होगा, क्या मैनर होगा, सब कुछ मैं बता दूंगा और मेरे हिसाब से Performance को परफॉर्म कर देना। तो अगर प्रोमिसी ने बोला कि मैं Time, प्लेस, मैनर सब बताऊंगा, तो वहां पर जो भी प्रिस्क्राइब इंस्ट्रक्शन प्रोमिसी की तरफ से दी जाएंगी उसी को प्रोमिसर मानेगा। देख लेते हैं section number 50, where the manner and time for Performance is prescribed by the promisee himself. यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नहीं लिखा, लेकिन प्रोमिसी कह रहा है कि Performance का मैनर क्या होगा और Performance की Time क्या होगी वो मैं बताऊंगा। तो वहां पर जो भी मैनर या Time प्रोमिसी बताएगा उसी मैनर और Time में Performance को करा जाएगा। The promise should be performed in the manner and at the time prescribed by the promisee. Example देखो इसका, X owes rupees 7,000 to Y, X ने Y को 7,000 rupees pay करने, Y agrees to some goods supplied by X in the assumption of the debt. The delivery of goods will be considered as a part of the payment. तो यहाँ पर X ने Y को 7,000 rupees pay करने हैं। तो अब यहाँ पर Y X को कह रहा है कि तुम्हें मुझे 7,000 रुपए देने हैं, तो एक काम करो तुम मुझे 7,000 रुपए के बदले गुड्स सप्लाई कर दो। तो यहाँ पर जो Performance का मैनर है वो किसने बताया? प्रोमिसी ने बताया। तो वाई ने जो मैनर बोला उसी मैनर में एक्स को Performance को परफॉर्म करना होगा। तो ये हो गया हमारा सेक्शन नंबर 50। तो हमने सारे सेक्शन देख लिए, सेक्शन नंबर 46 से लेकर 50 तक सारे सेक्शन हमारे कवर हो गए। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया, Time and place of Performance of the Contract. अब देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक।